पेरियार के हिंदू विरोत पर अगर हम रिसर्च करें तो शायद एक अलग घंटे की वीडियो बनानी पड़ जाएगी जो पेरियार ने कहा वो सिर्फ एक पागल या अपरादी द्वारा ही कहा जा सकता है पेरियार पर याशब्द भारत के पहले प्रदान मंत्री जवारलाल नहरू के थे जिन्होंने 1957 में एक पत्र में पेरियार की निंदा की थी करनाटक संगीत जगत में आजकल एक उतल-पुतल मची हुई है टी-एम क्रिशना को मदरास म्यूजिक अकादमी द्वारा संगीत कला निदी अवार्ड के बाद कई कलाकारों ने आपत्ती दर्जी की है संगीत कार बहने रंजनी गायतरी ने समुद्दे पर आवाज उटाई थी रंजनी गायतरी ने साफ साफ या लिखाता कि टी-एम क्रिशना दुआरा ईवियार जैसी शक्सियत के महिमा मंदन को नजर अंदास करना खतरनाक है जिसने खुले तोर पर ब्रहमडों के नरसंगार का प्रस्ताव रखाता और समुद्दाय की प्रतेक महिला को बार बार बद्दी बद्दी गालिया दी थी संगीतकार बहनों के बाद अन्या कलाकारों ने भी सोशल मीडिया पर टी-एम क्रिशना के खिलाफ अपनी प्रतिक्रियाई साजा की हमने इस पर एक वीडियो भी बनाया था आप चाहे तो हमारे X हैंडल पर देख सकते हैं जहां कई लोग संगीतकारों के पक्ष में आये तो वहीं बहुत लोग ऐसे भी थे जिनने इस विरोध से समस्या हुई जैसे की DM के सांसत कनी मोजी जो तमिलनाडो मुख्यमंतरी की बहन है खुद तमिलनाडो मुख्यमंतरी MK Stalin भी TM कृष्णा के समर्थन में उतर गए है साथ इस फैरिष्ट में एक और नाम जुड़ा एनराम का जी हां वहीदा हिंदू के एनराम जिननोंने रफाल डील को गोटाला साबित करने के लिए 80 चोटे का जोड लगा दिया था 22 मार्च को एनराम ने ट्वीट करते हुए TM कृष्णा को अवार्ड दिये जाने के फैसले का बचाफ किया साथ ही पेरियार की अलोचना करने पर उन्होंने रंजनी गायतरी को भी खरी-खोटी सुनाई रंजनी गायतरी ने भी पलटवार करते हुए X में लिखा है कि पेरियार ने ब्रामनों की हत्या का आवान किया आपके घर की महिलाओं को वैश्या कहा उसका महिमा मंदन करना बंद करे अब यहां कुछ लोग सोचेंगे कि दा हिंदू के एंदराम को इस मुद्धे पर कूदने के क्या आफशकता आन पड़ी आपको बता दूं कि मदरास म्यूजिक अकादमी के अध्यक्ष एन मुली दरसल एंदराम के भाई है और यहां भी एक तत्या है कि एंदराम खुद परियार के भक्त है ऐसा उनके ट्वीट से साफ पता चल जाता है तो आईए आज परियार के बारे में जानते हैं जो तमिलनाडू की राजनीती और समाज में एक जाना माना नाम है समर तक इने परियार नाम से भी बुलाते हैं जिनका तमिल में अर्थ है आदरनी या बड़ा व्यक्ती तमिलनाडू में अभी DM के पारिटे की सरकार है जो अपनी जणे दरवड आंदोलन में डूंटी है तमिलनाडू की राजनीती में जो भी दरवड विचारधारा से जुड़ा हुआ है उसके लिए पेरियार खुदा समान है उन्हें दरवड आंदोलन का पिता या फिर सेल्फ रिस्पेक्ट मूव्मेंट का प्रणेता भी बताया जाता है और उनके अनुयाईयों के अनुसार EVR ने जीवन भर शोशित, वनचित और पिछलों के उत्तान के लिए काम किया लेकिन पेरियार का एक पहलू ऐसा भी है जिस पर दरवड विचारधारा के लोग खुलकर बात करने में संकोच करते हैं वहा है पेरियार का हिंदू विरोध, ब्रामणों के प्रतिगरणा और स्त्रियों के पति उनकी गंदी मान सिकता पेरियार के हिंदू विरोध पर अगर हम रिसर्च करें तो शायद एक अलग घंटे की वीडियो बनानी पड़ जाएगी लेकिन फिर भी हम आपको कुछ गटनाओं का विरोध देते हैं 1953 में पेरियार ने गणेश मूर्तियों को खंडित करने के लिए आंदोलन चलाया इस दोरान के भाशन में उन्होंने कहा था मैं गणेश से शुरू करता हूँ क्योंकि किसी भी कार्य को करने से पहले उनी की पूजा की जाती है आंदोलन के चुनेवे दिन हजारों मूर्तिया तोड़ दी गई मालूम हो कि उस दिन गौतम बुद्ध की जैनती भी थी उनके खिलाफ एक मामला दायर किया गया था जिसके बाद में अदालोतों ने खारिज कर दिया था सिर्फ यही नहीं पेरियार ने अपने जीवन में अगर सबसे ज़्यादा घ्रणा किसी से की है तो वह है श्री राम जी से साल 1956 में पेरियार ने कारेकरम का आयोजन किया था जिसमें श्री राम की तस्वीरों को जलाया गया 1971 में ऐसी खबरे थी कि पेरियार ने एक रैली में श्री राम की मूर्तियों को चपलों से मारा और श्री राम और सीता मा की मूर्तियों पर चपलों की माला पहनाई गई प्रविडो के बीच एक संगर्ष था और लंगापती रामण एक द्रविड राजा था हाला कि यह सब भ्रांतिया हैं जिनका वालमिकी रामायन में कहीं कोई वर्णा नहीं मिलता अब आते हैं उनके ब्रामन विरूद पर पेरियार का पूरा मुव्मेंट ही ब्रामनों के विर देना चाहिए जो पेरियार ने कहा वो सिर्फ एक पागल या अपरादी द्वारा ही कहा जा सकता है पेरियार परियाशब्द भारत के पहले प्रदान मंत्री जवारला नहरू के थे जिन्होंने 1957 में एक पत्र में पेरियार की निंदा की थी इस पत्र में साफ पता चलता है क नेहरू भी पेरियार के ब्रामन विरोधी आंदोलन से खफा थे यहाँ पत्र नेहरू ने उस समय तमिल नाड़ो के कॉंग्रेस सीम के कामराज को लिखा था इसी पत्र में उन्होंने यहाँ भी लिखा कि उसे पागल खाने में डाल दिया जाए और वहीं उसके विकरत दिमाग का इलाज किया जाए ब्रामन महिलाओं पर भी उनके विचारब जान लीचे 1956 में एक लेक में पेरियार ने लिखा यदि अंग्रेजों का राज अगले 10 वर्चों तक जारी रहता तो आदे से अधिक ब्रामन स्त्रिया हमारी होती और तमिल उनके पती होते तता प्रभुत्व शाली जाती आदे से अधिक नश्ट हो गई होती जब ब्रामन महिलाओं ने हमारे लड़कों का पीछा करना शुरू कर दिया तब ही ब्रामन पुरश अंग्रेजों से बहुत नाराज हो गए और विडंबना देखे पेरियार को तमिल नारू में सोशल जश्टिस चैंपियन बताया जाता है तमिल नारू में रजनी कांत और संगीतकार बेहने रजनी गायतरी जैसे हिंदू अब हिंदू विरूदी व्यक्तित्वों को खिलाफ अपनी आवाज बुलंद कर रहे है आश्चर्या तो इस बात का है कि इतने सालों तक एक ऐसा वियक्ति कैसे भारत के एक हिस्से में मसीहा बना रहा